गुड मोरिंग स्वेंस, तोडी वी विल कंटीनू सेकंड चाप्टर, ओपेन पेज नमबर 27, एक्सरसाइस 2B क्वेशन अबर फर्स, राइट अप्रोप्रियेट साइन, लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वाल इन दी सर्क्यल सर्क्यल पे हमें, लेस्ट ग्रेटर देन और इक्वाल का साइन पूट करना है, ए नमबर पे है, 68477 और 68470, हमें कंपेर, पहले हम इने कंपेर करेंगे, कौन सा नमबर छोटा है, कौन सा नमबर बढ़ा है, ए नमबर जो नमबर है, उनकी जो फर्स डिजट है, ठीक है, लेफ सेकंड डिजट है, वो भी सेम है, एट है, यहां भी एट है आपका, फोर डिजट भी सेम है, फिप्थ डिजट भी सेम है, यहां भी सेम है, यहां भी सेम है, इनकी जो फिप्थ डिजट है, फिप्थ डिजट है, फिप्थ डिजट है, फिप्थ डिजट है, फिप्थ डिज बड़ा है means यह वाला आपका नंबर क्या है बड़ा है तो यहाँ greater than का sign आएगा greater than का sign यह है आपका means जो नंबर बड़ा होता है उसके साइड उसका माँ open होता है बी नंबर पर डिजट पहले count करते 123456 123456 यहां 6 डिजट है 12345 यहां 5 डिजट है 6 डिजट है 5 डिजट है means यह वाला नंबर आपका क्या होगा बड़ा होगा क्योंकि इसमें डिजट जादा है तो यह आपका largest नंबर होगा तो यहां भी साइन आएगा greater than का clear this number is greater than to this number c number c number पर compare करेंगे पहले डिजट count करें 1 2 3 4 5 6 7 7 डिजट है दोनों में 77 डिजट है ठीक है अब हम डिजट compare करेंगे इसकी जो फर्स डिजट है वह 7 है यहां भी इसकी फर्स डिजट क्या है तो हम इसकी जो लास डिजट है वह क्या है सेम है न तो हम इसकी जो लास डिजट है वो compare करेंगे यहां 5 इसकी लास डिजट और यहांienia nodig five क्या है इच से छोटा है तो यहां आसन्वाला नंबर क्या होगा दो यहां आपका less than का sign अएगा इस नमबर इस लेस दें तो इस नमबर फ्लिया D नमबर डिजट सेम होंगी समफिंग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 डिजट है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 डिजट है अब हम इसकी फर्स डिजट देखेंगी यहां 8 है और यहां भी 8 है सेकंड डिजट 0 है यहां भी 0 है सेम है 3rd डिजट यहां 8 है यहां भी 8 है सेम सेम है ना 4 डिजट भी दोनों की सेम है 5 डिजट भी दोनों की सेम है 6 डिजट में यहां 0 है और यहां 9 है 0 क्या है 9 से छोटा होगा means आपका यहाला नमबर छोटा है तो यहां किसका साइन आएगा less than the sign आएगा, this number is less than to this number, clear, g number, g number, g number की first digit 3 है, यहां भी 3 है, second digit 6 है, इस वाले number में भी second digit 6 है, third digit 8 है, दोनों में third digit 8 है, four digit दोनों में zero है, fifth digit दोनों में one है, sixth digit दोनों में two है, means दोनों side के number की जो digit है, वो equal है, बराबर है, same है, तो यहां equal का sign आएगा, question number first clear, अब जो three left है, वो आपके लिए homework है, आप अपने से करिएगा, question number second है, pick and write the smallest and largest number from each of the following, हमें इसमें से smallest और largest number write करना है, a number पे हम first digit देखते हैं, ठीक है, first digit में a है, यहां eight है आपका, ठीक है, यहां six है, eight है, two है, four है, two वाला आपका सबसे छोटा number होगा, means आपका smallest number क्या है, 298001, तो यहां आपका यह smallest number हो गया है, आप इसे smallest number पे write करोगे, 298001, अब largest number में, eight eight वाले ही largest number बढ़े होंगे, आपके largest number होंगे, six of four तो होंगे, तो अब यहां eight eight के two number, तो हम दोनों का comparison करेंगे, इसकी second, first digit तो सहीं में दोनों की, second digit यहां three है, यहां zero है, means यह वाला number आपका बढ़ा होगा, largest number होगा, तो largest number में, eight three, double eight, one two, clear, b number पे, digit count करेंगे, ठीके, यहां one two three four five six, six digit है, one two three four five six seven, seven digit है, one two three four five six, seven digit है, one two three four five six, six digit है, one two three four five, five digit है, means इसमें smallest number कौन सा होगा, आपका five digit बाला है, तो आपका smallest number क्या है, six three eight four two, अब largest number आपका कौन सा होगा, seven digit वाले, तो यहां seven digit वाले आपके, कितने number है, two number है, तो हम comparison करेंगे तोनों में, इसकी जो first digit है, है, वो six है, इसकी first digit क्या है, two है, means आपका जो six वाला है, वो largest number होगा, largest number six four three two one three six, one जो left है, आपके लिए homework है, question number third is, write the following numbers in ascending order, ascending order पर write करना है, ascending order means होता है smallest to greatest, means छोटे से बढ़ा, ए नमबर पर, पहला हम digit count करेंगे, one two three four five, six, six digit है, one two three four five six, six digit है, one two three four five six digit है, five digit है, six digit है, तो five digit वाला ही, ओवेसे छोटा ही होगा, हना, तो हमें पहले smallest number write करना है, तो हम इन दोनों में comparison करेंगे, कि कौन सा number छोटा है, तो इसकी जो first digit, पहले हम किसमें comparison करेंगे, इन दोनों वाले नमबर में ठीक है, तो यहां first digit six है, second digit two हो है, और यहां भी first digit six है, second digit आके two है, third digit यहां three है, और यहां seven है, means three आपका छोटा होगा seven से, तो आपके smallest number कौन सा सबसे छोटा number है, यह वाला, तो हम इसे पहले write करेंगे, six, two, three, seven, two, second पे कौन सा आपका एगा, six, two, seven, three, two, then हम जो three six six digit वाले number है, उसका comparison करेंगे, यहां इसकी first digit two है, और यहां eight है, और यहां भी eight है, means two वाले number आपका छोटा होगा, तो हम इसे third number पे write करेंगे, two, three, six, seven, two, eight, then अब two numbers पाचे हैं हमारे पास, उनका comparison करेंगे, first digit यहां eight eight है, second digit zero है, यहां nine है, तो zero के nine से छोटा होगा, तो आपका यह वाला number आएगा, then last number, eight zero three nine eight two, eight nine three eight two zero, यहां आपका smallest to greatest में होगा हो, बी number पे हैं, digit compare करेंगे, यहां first में eight है, ठीके, यहां six है, यहां nine है, यहां five है, यहां six है, तो five वाला number क्या होगा, सबसे छोटा होगा, क्योंकि हमारा five सबसे छोटा है, तो यहां पहले आएगा, five one, fifty one lakh, then six, six, जिसकी first digit six six है, उनका comparison करेंगे, first digit six है, और second digit यहां zero है, और यहां one है, तो आपका जो zero है, वो one से छोटा होगा, आपका second number पर यह वाला number आएगा, six, zero, one, कितने four zero है, okay, then इस वाले number के बाद यह number आएगा, 61 lakh है, अब कितने हैं, दो number पर बैच्चे, यहां eight है, इसकी first digit होई यह nine है, तो eight वाला आपका क्या होगा, छोटा होगा, हाना, तो 81 lakh, then nine zero one, four zero है, यह आपका sending to, oh sorry, smallest to greatest में होगा, sending order पे, turn your page number, 28, 28 पर page number पे, d number, d पे है, हम इनकी digit count करेंगे, उसकी according right करेंगे, ठीक है, first one, two, three, three digit है, one, two, three, four, five, five digit है, one, two, three, four digit है, one, two, three, four, five, five digit है, one, two, three, four, five, six, seven digit है, तो आपका जो three digit वाला number है, वो सबसे चोटा number होगा, तो पहले हम six, eight, four को right करेंगे, then आपका five digit वाला, four digit वाला number चोटा होगा, तो nine, eight, zero, two second में आ गया, अब आपके जो five digit के number है, वो चोटा होगे, ठीक है, तो five digit के यहाँ two number, तो हम comparison करेंगे, इसकी first digit यहाँ four है, और यहाँ eight है, तो four क्या है, four is less than two eight, four eight से चोटा है, तो आपका थर्ड में आपका 45,100 होगा, देन आपका four number में, 89,999, अब आपके, कौन सा last number बचे, seven digit पाला, तो यहाँ, आपका, one, zero, two, double, zero, one तो आगे, question number third clear हुआ, कैसे smallest to greatest right करते हैं, अब जो two left है, आपके लिए homework है, ठीक है, question number third तो complete का लिजएगा, notebook पे,